बहादुरपुर के खखौड़ा शिव मंदिर पर 24 वर्षों से स्थानीय कलाकार मिलकर करते हैं रामलीला। नमस्कार, आज हम बस्ती जिले के बहादुरपुर विकास खंड के अंतर्गत खखौड़ा शिव मंदिर पे 24 वर्षों से चल रहे रामलीला की खबर को लेकर हाजिर हैं। आपको बता दें कि खखौड़ा गांव में उन्नीस में राजमणि चतुर्वेदी व बाबू राम चौबे द्वारा मिलकर रामलीला की शुरुआत की गई थी, जो लगातार अभी तक जारी है। पिछले एक वर्षों एक वर्ष किसी कलाकार के निधन होने के चलते रामलीला का आयोजन नहीं हो पाया था, लेकिन आधुनिकता की दौड़ में युवाओं ने अभी भी रामलीला जारी रखा है, जहां पर रामायण के सभी पार्ट यूट्यूब पर, सोशल मीडिया पर वायरल हैं, लेकिन अभी भी इस क्षेत्र में इस गांव के लोग द्वारा पात्र की भूमिका निभाया जाता है और सभी कलाकारों को रामायण की चौपाई लोगों को कंठस्थ भी है। वो कहीं रुकते नहीं, देखने में काफ़ी मनमोहक होता है और क्षेत्र के बड़ी संख्या में लोग रात भर बैठ करके रामलीला का आनंद उठाते हैं। आपको बता दें कि रामलीला से सबको मिलजुल कर त्याग एवं धर्म के मार्ग पर चलकर जीवन को बेहतर बनाने के लिए समाज के विकास में महत्वपूर्ण योगदान मिलता है। इसको लेकर के लगातार गांव के ही कलाकार राम आशीष, रामगोपाल, संदीप, अजय, महेंद्र कुमार, बाबूराम, राजमणि, नंदलाल, घनश्याम मिलकर के सभी लोग पात्र की भूमिका निभाते हैं। तो ये तस्वीरें आप खखौड़ा की देख पा रहे हैं, जहां पर रामलीला के प्रथम दिन से लेकर के अंतिम दिन तक धूमधाम से यहां पर रामलीला का आयोजन किया जाता है, जिसमें गांव के ही लोग पात्र की भूमिका निभाते हुए नजर आते हैं और कई गांव के लोग पहुंचकर पूरी रात इस रामलीला का आनंद भी उठाते हैं। अभी भी इस गांव में पुरानी परंपरा कायम है, जो 24 वर्ष पहले इसकी शुरुआत हुई थी। इसकी शुरुआत गांव के ही राजमणि चतुर्वेदी एवं बाबूराम चौबे द्वारा किया गया था। आज भी हमारे क्षेत्र के युवा पीढ़ी द्वारा इस परंपरा को निभाया जा रहा है और लोग इसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं। वहीं यह कार्यक्रम का आयोजन गांव के ही लोग मिलकर आपसी सहमत से ही इसके खर्चे को वाहन भी कर लेते हैं और पूरे तन्मयता के साथ व्यवस्था करने में लगे रहते हैं। आपको खबर कैसी लगी है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसी स्टोरी लेकर हम हाजिर होते रहेंगे।